नमस्कार दोस्तों, welcome to study news. हमारे I T minister Ravi Shankar Prasad ने कहा है कि India will become number one in mobile phone manufacturing. Bharat number one बन सकता है mobile phone manufacturing में। इसके लिए कई सारी स्कीमें चलाई जाएंगी, इसके बारे में जानेंगे। So let's start. आप जानते हैं कि इस समय मोबाइल फ़ोन ग्लोबली बहुत ज़्यादा यूज हो रहा है, कम्युनिकेशंस के क्षेत्र में, इंटरनेट यूज़ के लिए, एक दूसरे से इंटरकनेक्ट रहने में मोबाइल फ़ोन की बहुत बड़ी भूमिका है। आप देखते ही होंगे कि हर व्यक्ति के हाथ में आजकल एक या दो फ़ोन मिल ही जाते हैं। मोबाइल फ़ोन लोगों के लिए आसान साधन इसलिए भी बन गया है क्योंकि ये सस्ता भी है और आसान तरीका होता है किसी भी चीज़ के लिए इसे ख़रीद कर कम्युनिकेट करना, चाहे कैमरे के यूज के लिए हो। इसे कैरी करना भी आसान है और यह यूज़र फ्रेंडली भी है। आप यहाँ देखिए, भारत जो है दूसरा सबसे बड़ा देश है मोबाइल फ़ोन के यूज़ के लिए। सिर्फ भारत में एक सौ अट्ठाईस करोड़ से ज़्यादा मोबाइल फ़ोन यूज़ किए जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रति सौ व्यक्ति पर लगभग तिरानवे मोबाइल फ़ोन यूज होते हैं। और ये देखिए, यहाँ चाइना नंबर वन पे है, फिर इंडोनेशिया नंबर तीन पे है, यू एस नंबर चार पे है। INDIA जो है वियतनाम को पछाड़ कर विश्व का दूसरा सबसे बड़ा फ़ोन manufacturing मैन्युफैक्चरर देश बन गया है। भारत ने चौवालीस हज़ार दो सौ पैंसठ करोड़ रुपए खर्च किए स्मार्टफोन manufacturing सेक्टर में। चाइना मैन्युफैक्चरर में भी पहला देश बना हुआ है। आप जानते ही हैं कि हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा है कि लोकल पर ध्यान दें और लोकल को बढ़ावा दें। इसी नज़रिए से हमारे I T minister Ravi Shankar Prasad ji ने इस सेक्टर में इस सेक्टर को बूस्ट करने की योजना बनाई है। आप जानते हैं कि दो हज़ार चौदह तक भारत में केवल तीन mobile manufacturing यूनिट थी। आज INDIA ने बूस्ट कर कर दो सौ अड़सठ स्मार्टफोन यूनिट हो गए हैं दो हज़ार अठारह तक। भारत में बयासी परसेंट मोबाइल फ़ोन भारतीयों द्वारा भारत की बनी हुई यूज की जाती है। हमारे I T और इलेक्ट्रॉनिक मंत्री ravi shankar प्रसाद इंट्रोड्यूस कर रहे हैं three scheme to promote mobile phones and other electronic products. में मोबाइल फ़ोन पर भी ध्यान दिया जाएगा और दूसरे इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स पे भी ध्यान दिया जाएगा, जिससे इलेक्ट्रॉनिक सामान के निर्माण में दूसरे देश पर आश्रित न होना पड़े। ये तीन स्कीम हैं। पहला है production linked incentive scheme, दूसरा है scheme for promotion of manufacturing of electronic component and semiconductor, और तीसरा है electronic manufacturing cluster scheme. इन तीनों स्कीम के बदौलत भारत mobile phone manufacturing में नंबर वन बन सकता है। इसका अंदेशा mobile sector की कंपनियों ने लगाया है और उन्होंने इस चीज़ का आश्वासन दिया है कि ये अच्छा इन्वेस्ट होगा और ये स्कीम फ़ायदेमंद साबित होंगी।
इन तीनों स्कीम पर गवर्नमेंट पाँच सौ मिलियन रुपए दो हज़ार पच्चीस तक खर्च करेगी और इस स्कीम के बदौलत अगले पाँच साल में electronic manufacturing क्षेत्र में दस लाख करोड़ के निवेश की उम्मीद की जा रही है। इस सेक्टर से बहुत लोगों को जॉब भी मिलेंगे और भारतीय टेक्नोलॉजी को बढ़ावा मिलेगा। भारत को मोबाइल फ़ोन निर्माण में पहला स्थान दिलाने के लिए पी एल I scheme के तहत पांच वैश्विक कंपनियों का चयन किया जाएगा। तो ये था पूरा एनालिसिस इस वीडियो का। Thank you. आपका दिन शुभ हो। लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें।